Welcome students, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ करूंगी डोमिसाइल सर्टिफिकेट के बारे में बात। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट क्या होता है, क्या ये नेसेसरी है NEET के लिए, कैसे आप अप्लाई कर सकते हो इसके लिए, और हर स्टेट की डिफरेंट अथॉरिटी, अगर आपने ऑफलाइन अप्लाई करना है उनके नाम भी बता दूंगी, ठीक है। तो और हर स्टेट का मैं आपको एक छोटी सी बात बताती हूँ, हर स्टेट का डिफरेंट क्राइटेरिया होता है डोमिसाइल का ना। ये नहीं है कि आपने टेंथ और प्लस टू करी है तभी आपको वो सर्टिफिकेट मिलेगा या तभी आप अपने स्टेट कोटा की काउंसलिंग में पार्ट ले सकते हो। अगर आपका वहाँ रेजिडेंस भी है, ठीक है, for some years like three years से ज़्यादा, तब आपको प्रोवाइड होता है। हर स्टेट का डिफरेंट क्राइटेरिया है, उसके बाद बाद में बात करेंगे। पहले चलिए शुरू करते हैं कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट क्या होता है। और डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जिसका दूसरा नाम होता है रेजिडेंट सर्टिफिकेट, वो इशू करती है हमारी स्टेट गवर्नमेंट बताने के लिए कि हम इस पर्टिकुलर स्टेट का हिस्सा हैं, ठीक है ना, कि हम इस पर्टिकुलर स्टेट में रहते हैं, ये इसलिए होता है, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन स्टूडेंट्स के मन में ये आता है कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट नेसेसरी है NEET के लिए? भाई बहुत ज़रूरी है। अगर ये सर्टिफिकेट नहीं है तो आप किसी भी, मतलब आप अपनी स्टेट की स्टेट काउंसलिंग में पार्ट नहीं ले सकते हो, ठीक है ना। तो अभी मैं कहती हूँ आफ्टर दिवाली जब तक काउंसलिंग शुरू नहीं होएगी, ठीक है, रिज़ल्ट आएगा, फिर काउंसलिंग एक महीने बाद तक ही होती है, उससे पहले आप ये बनवा लेना। और इसको बनवाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, कुछ स्टेट्स में सेवन डेज़ लगता है, कुछ में पंद्रह दिन में, पंद्रह दिन मैक्सिमम होता है, बनकर आ जाता है ये, ठीक है ना। अब है इस डोमिसाइल सर्टिफिकेट, हाँ तो भाई ये वैलिड है, अगर आपको अपनी स्टेट काउंसलिंग में पार्ट लेना है तो बहुत ज़रूरी है ये। नेक्स्ट है how can I get my domicile certificate. तो जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है उसके लिए आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तरीके से अप्लाई कर सकते हो, पर जहाँ से हमारी स्टेट और यूनियन टेरिटरीज जैसे हम अप्लाई करते हैं तो आपको कहाँ कहाँ मिलता है वो, एक तो मिलता है रेवेन्यू डिपार्टमेंट ऑफिसर, ठीक है, तहसील office, रजिस district magistrate, S D O, S D M, circle officer, ठीक है, यहाँ पर आपको मिलता है। अब है state wise list of providing authority. अगर आप ऑफलाइन अप्लाई करते हो तो किधर क्या क्या मिलता है, तो पहले आंध्र प्रदेश एपी में मंडल रेवेन्यू ऑफिसर के वहाँ, ठीक है, सेवन डेज़। कुछ शायद अलग भी हो गाइस, आप प्लीज़ इंटरनेट से भी एक बार कंफर्म कर ला कर लिया करो, यूट्यूब पे बहुत वीडियोज़ हैं उनमें भी चेक कर लिया करो, ठीक है। वैसे तो ये बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन है। Arunachal Pradesh tehsildar officer department of district administration, ठीक है, स्पेसिफाइड नहीं है कि सेवन डेज़ में ही बनता है, क्या पता एट डेज़ में बनता है या फिफ्टीन डेज़ में। नेक्स्ट है असम। असम में concern officer of the circle officer village, जिसको बोलते हैं V A O and revenue officer, fourteen days लगता है, ठीक है, बनने में।
नेक्स्ट है बिहार। बिहार में सर्कल ऑफिस विजय वी ए ओ और रेवेन्यू इंस्पेक्टर फिफ्टीन डेज लगता है। Chhattisgarh sub divisional magistrate tehsildar office revenue department district collector office fifteen days. Goa में deputy collector sub division officer five days. Gujarat में tehsil revenue office fifteen days. Haryana में S D M of the concern sub division और deputy commissioner of the concern district seven days. Next Himachal Pradesh concern revenue office and tehsildar fifteen days. Jharkhand circle officer और tehsildar fifteen days. Karnataka deputy tehsildar seven days. Kerala revenue department authority और तहसीलदार पाँच से पंद्रह दिन में। Madhya Pradesh circle officer village administrative R I. Maharashtra tehsildar officer additional collector fifteen days. Manipur circle officer V A O revenue inspector fifteen days. Meghalaya office of the deputy commissioner fifteen days. Mizoram office of the deputy commissioner two to three days. ठीक है, नेक्स्ट है Nagaland office of commissioner Nagaland district administration magistrate, ठीक है, ten to fifteen days. Odisha tehsildar fifteen days. Punjab tehsildar at revenue department office R D O का office fifteen days. Rajasthan respective tehsil block revenue fifteen. Sikkim में tehsildar at revenue department office fifteen days. Tamil Nadu sub division magistrate tehsildar office या फिर आर डी ओ का ऑफिस, और डे स्पेसिफाइड नहीं है, टाइम शायद फिफ्टीन डेज से ज़्यादा भी लग सकता है, फिफ्टीन डेज से कम भी, मैक्सिमम फिफ्टीन ही होता है। तेलंगाना तहसीलदार सेवन डेज, ठीक है। और कुछ जहाँ नॉन स्पेसिफाइड है ना, वहाँ मैक्सिमम क्या होता है, ऑनलाइन पोर्टल ज़्यादा होते हैं, आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो गाइस, ठीक है। अथॉरिटीज़ तब काम आती है जब आप खुद उनके ऑफिस में जाकर अप्लाई करते हो, ठीक है, नहीं तो ऑनलाइन भी है, जैसे हिमाचल का हिमाचल सेवा ई पोर्टल, ठीक है। Tripura sub divisional magistrate fifteen, Uttar Pradesh district magistrate office fifteen, Uttarakhand respective tehsildar block office fifteen days, West Bengal district magistrate additional district magistrate deputy magistrate three days, Andaman and Nicobar concern tehsildar office, Chandigarh deputy commissioner office, Dadra and Nagar Haveli collector office seven days, Daman and Diu collector office seven days, Delhi deputy commissioner sub district magistrate and sub divisional magistrate fourteen days, Jammu and Kashmir circle officer village admission administrative officer और रेवेन्यू इंस्पेक्टर फिफ्टीन डेज, लद्दाख में रेवेन्यू डिपार्टमेंट Lakshadweep deputy collector, Puducherry register sub division assistant और सब रजिस्ट्रेट ऑफिस, ठीक है। और है आगे ऑफलाइन एप्लीकेशन, वही ऑफलाइन के लिए ही है ये, ऑनलाइन के लिए अलग अलग होते हैं, जैसे मैंने आपको हिमाचल का एग्जांपल तो दिया ही है, ठीक है। अब है ऑफलाइन में जैसे आप मैंने बताया आप कहाँ कहाँ जा सकते हो, तहसीलदार पे जा सकते हो, आप आर डी ओ के ऑफिस जा सकते हो, ठीक है, district magistrate, S D M office, यहाँ जा सकते हो। नेक्स्ट आ जाइए भाई डोमिसाइल सर्टिफिकेट के लिए अब की डॉक्यूमेंट्स क्या क्या हैं, ठीक है। तो पहले तो आपका आइडेंटिटी प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ में कैसे होता है, Aadhaar card, voter ID card, PAN card, passport, driving licence, ration card, any other government recognise document. Resident proof to, ठीक है, तो तीन साल का वो होना चाहिए कि आप इस स्टेट में रहते हो, जैसे आधार कार्ड भी काम आ सकता है, उसमें bank passbook, voter ID card, electricity bill, passport, telephone bill, postpaid और लैंडलाइन, राशन कार्ड, कोई भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ठीक है ना, वो खुद बता देंगे आपको। Ration card, rent agreement, driving licence, proof of date of birth देख लीजिए, sorry passport size photo, self declaration form along with application form, proof में जैसे पासपोर्ट भी चल सकता है, voter ID card, school leaving certificate, birth certificate and affidavit from tehsil और कोर्ट। तो भाई ये थे। अब एक क्वेश्चन जो बच्चों के मन में आता है, क्या आधार कार्ड को यूज़ कर सकते हैं डोमिसाइल के लिए? कुछ बच्चे बोलते हैं बर्थ सर्टिफिकेट को यूज़ कर सकते हैं, भाई नहीं, ठीक है ना, आधार कार्ड होता है ना, आप उसको यूज़ नहीं कर सकते डोमिसाइल सर्टिफिकेट। क्यों? क्योंकि वो तो आपकी सिर्फ एक आइडेंटिटी प्रूफ बताता है, आपका रेजिडेंस नहीं शो कर रहा है वो, ठीक है ना। और भाई अगर आपको फिर भी कुछ लगे तो आप अपने आप इंटरनेट पर भी देख सकते हो, ठीक है ना। और साथ साथ आप और यूट्यूब चैनल्स हैं जहाँ बहुत बड़े बड़े काउंसलर्स हैं, टीचर्स हैं, वो बताते हैं, आप उनको भी देख सकते हो। और अगर आपको कोई डाउट होगा तो कमेंट कर देना, और अगर आपको पर्टिकुलर स्टेट का डोमिसाइल क्राइटेरिया जानना है तो मुझको कमेंट कर कर बता देना, ठीक है। Thank you.